गुड मॉर्निंग और जय हिंद दोस्तों। आइए आज के करंट अफेयर के साथ आगे बढ़ा जाए। तो आज का पहला क्वेश्चन है, ऑनलाइन गेमिंग के लिए भारत का पहला उत्कृष्टता केंद्र कहाँ बना या कौन बना? तो याद रखिएगा, ऑनलाइन गेमिंग गेमिंग के लिए भारत का पहला जो उत्कृष्टता केंद्र बना है ये मेघालय की राजधानी शिलांग में बना है। मेघालय की जो राजधानी है उसके शिलांग जो है वहाँ पे बना है। ये पॉइंट आपको याद रखना है। अगर आपसे बात कर लेते हैं, ये तो ऑनलाइन गेम का पहला उत्कृष्टता केंद्र बना है। और बात किया जाए इस मेघालय और शिलांग के बारे में, तो मेघालय के जो सीएम है भाई साहब, वर्तमान में मेघालय के सीएम हैं कॉनराड संगमा, ये वर्तमान में मेघालय के सीएम हैं। गवर्नर की बात करें तो बीडी मिश्रा यहाँ के अतिरिक्त प्रभार मिला है इनको, ये गवर्नर है। और मेघालय में एक स्थान है मानसिन राम, मानसिन राम जो सर्वाधिक वर्षा के लिए क्या है, फेमस है। ये पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे बात करें, यहाँ पे बाल पक्रम नेशनल पार्क है, बाल पक्रम नेशनल पार्क और नो क्रेक नेशनल पार्क, ये दो पॉइंट ये इंपॉर्टेंट है कि बाल पक्रम और नो क्रेक नेशनल पार्क कहाँ पे है, तो ये दोनों मेघालय में है। बात समझ में आया। मेघालय की जो राजधानी शिलांग है, यहाँ पर सैन्य अभ्यास संपन्न हुआ है, एक काजिंद सैन्य अभ्यास। ये काजिंद सैन्य अभ्यास किसके किसके बीच होता है? भारत और कजाकिस्तान के बीच ये संपन्न हुआ है। कजाकिस्तान के बीच, भारत और कजाकिस्तान के बीच ये सैन्य अभ्यास क्या हुआ है, संपन्न हुआ है। अगर आपसे बात करें भारत जो ये मेघालय है, ये आपका जो सेकंड नंबर का क्या हुआ था, नॉर्थ ईस्ट ओलंपिक गेम हुआ था, नॉर्थ ईस्ट ओलंपिक गेम, उसकी क्या किया है, ये मेजबानी किया है कौन सा राज्य? इंपॉर्टेंट ये वाला क्वेश्चन, नॉर्थ ईस्ट ओलंपिक जो गेम हुआ है इसकी मेजबानी कौन सा राज्य किया दूसरे नंबर का, तो याद रखिएगा ये मेघालय है। आइए, ये पहली बात है, पहला ऑनलाइन उत्कृष्टता केंद्र एक्सलेंस सेंटर बना है। तो बात कर लेते हैं कुछ पहले की। जैसे अगर आपसे बात कर लेते हैं पहला विश्वविद्यालय, पहला वन विश्वविद्यालय कहाँ बनेगा भैया? तो पहला वन विश्वविद्यालय जो बनेगा ये बनेगा तेलंगाना में। और बात कर लेते हैं भारत का जो पहला है, ये भारत ने अपना पहला विदेश में आईआईटी कहाँ खोलेगा? यूएई में खोलेगा। पहला विदेश में आईआईटी खोलेगा यूएई में। और बात कर लेते हैं दुनिया की पहली वैदिक घड़ी कहाँ पे लगी है, तो ये लगी है भैया उज्जैन में लगी है। दुनिया की पहली वैदिक घड़ी कहाँ लगी है? उज्जैन में। तो ये रहा आज का हमारा पहला क्वेश्चन। आइए आज के दूसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आज का दूसरा क्वेश्चन, सशस्त्र सॉरी सातवां सशस्त्र बल पूर्व सैनिक दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है भैया 14 जनवरी को।
आइए और बात करते हैं, मकर संक्रांति के दिन ही मनाया जाता है। और एक और बात कर लेते हैं, 15 जनवरी को भी सशस्त्र बल या कुछ संबंधित है ऐसे, तो उस दिन क्या मनाया जाता है? थल सेना, पंच सॉरी 15 जनवरी को थल सेना दिवस मनाया जाता है। कब भैया? 15 जनवरी को। बात समझ में आ गया। अगर आपसे बात करते हैं 15 जनवरी को थल सेना दिवस मनाया जाता है तो ये किस नंबर का था? तो याद रखिएगा जो मनाया गया है ये 75वें नंबर का है। और जो 14 जनवरी को मनाए हमने सशस्त्र बल पूर्व सैनिक दिवस, ये कौन से नंबर का था? 7वें नंबर का है। बात समझ, क्यों ये दोनों मनाए जाते हैं, तो आइए पहले इसको देख लेते हैं। ये इसलिए मनाया जाता है क्योंकि जो भारत की सेना है, भारत की सेना ब्रिटिश सेना से मुक्ति पाई थी, ब्रिटिश सेना से मुक्ति पाई थी, इसीलिए ये मनाया जाता है। और बात करते हैं भारत के पहले, इसी दिन जो थे भारत के पहले जो मुख्य चीफ थे, कमांडर इन चीफ, कमांड लिख ही देते, कमांडर इन चीफ, जो भारत के पहले मुख्य कमांडर इन चीफ थे, जिनका नाम है के एम करियप्पा, के एम करियप्पा। ये क्या थे? अपना पद ग्रहण किए थे कमांडर इन चीफ के रूप में। और कमांडर इन चीफ जो है के एम करियप्पा, ये 14 जनवरी को रिटायर हुए थे, तो इसीलिए सशस्त्र बल पूर्व सैनिक दिवस मनाते हैं हम 14 जनवरी को। और जब ये उस दिन ग्रहण किए थे अपना पद, तो हम 15 जनवरी को क्या मनाते हैं? थल सेना दिवस मनाते हैं। ये दोनों में क्या है? फर्क है दो, लेकिन दोनों का संबंध एक ही आदमी से। बात समझ में आ गया। आइए, वा ये तो आ गया हमारा थल सेना दिवस। तो वायुसेना दिवस कब मनाते हैं भाई? ये आपको कमेंट बॉक्स में करके हमें बताना है। वायुसेना दिवस और आपका नौसेना दिवस यानी जल सेना दिवस हम कब मनाते हैं, ये कमेंट बॉक्स में हमें जवाब दीजिएगा। आइए हम कुछ और बात करते हैं। जैसे अगर आपसे बात करते हैं वर्तमान में थल सेना प्रमुख कौन है, थल सेना प्रमुख वर्तमान में कौन है, तो ये वर्तमान में थल सेना प्रमुख हैं सोमशेखर राजू। कौन भैया? सोमशेखर राजू, ये वर्तमान में क्या है? थल सेना प्रमुख है। और बात कर लेते हैं वर्तमान में वायुसेना प्रमुख कौन है भैया, तो वायुसेना जो प्रमुख है वी आर चौधरी है, विवेक राम चौधरी हैं। अगर आपसे पूछे नौसेना वर्तमान में प्रमुख कौन है, तो आर हरि कुमार वर्तमान में क्या है? नौसेना प्रमुख है। अगर आपसे पूछ ले दूसरे नंबर के सीडीएस कौन है, चीफ डिफेंस स्टाफ कौन है, तो अनिल चौहान वो जो है ये वर्तमान में क्या है? चीफ डिफेंस स्टाफ है। तीनों सेनाओं का सर्वोच्च कमांडर किसे कहते हैं? उसे राष्ट्रपति को कहते हैं। बात समझ में आ गया, ये पॉइंट आपको याद रखना है। तो ये रहा आज का हमारा दूसरा क्वेश्चन। आइए आज के तीसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आज का तीसरा क्वेश्चन है, कौन सा देश पंजाबी भाषा को अपने पाठ्यक्रम में शामिल किया? अब याद रखिएगा करीब ढाई लाख से ज़्यादा लोग पंजाब ऑस्ट्रेलिया में क्या बोलते हैं? पंजाबी बोलते हैं। तो बहुत तेज़ी से सबसे ज़्यादा तेजी से अब पंजाबी बोलने वालों की संख्या कहाँ बढ़ रही है? ऑस्ट्रेलिया में बढ़ रही है। इसलिए पंजाबी भाषा को अपने पाठ्यक्रम में क्या कर लिया है, ये शामिल कर लिया। कौन? ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया जो है विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप है। सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा भैया? ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है। इसे प्यासी भूमि कहते हैं। क्या कहते हैं भैया? प्यासी भूमि कहा जाता है ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप को, क्योंकि मरुस्थल सर्वाधिक सबसे बड़े बड़े मरुस्थल हैं यहाँ पर। गिब्सन मरुस्थल, सिम्पसन मरुस्थल, ये सभी मरुस्थल, ग्रेट सैंडी मरुस्थल, ये सभी मरुस्थल कहाँ? ऑस्ट्रेलिया में है। बात क्लियर है। ऑस्ट्रेलिया में एक पर्वत श्रेणी है जिसका नाम है ग्रेट डिवाइडिंग रेंज, ये भी कहाँ पे भैया? ऑस्ट्रेलिया में है। और बात कर लेते हैं, यहाँ पे एक विश्व की सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति है जिसका नाम है ग्रेट बैरियर रीफ, ये भी कहाँ पे है? ऑस्ट्रेलिया में है। विश्व की सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति है ग्रेट बैरियर रीफ। बात समझ में आ गया। ऑस्ट्रेलिया की घास को क्या कहते हैं? डाउन्स। ऑस्ट्रेलिया के घास के मैदान को डाउन्स कहते हैं। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी पूछ ले कोई कौन है भैया? कैनबरा क्या है? ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है। ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री अगर कोई आपसे पूछ ले तो याद रखिएगा ऑस्ट्रेलिया के जो प्रधानमंत्री हैं एंथनी, एंथनी अल्बानीज, ये क्या है? अल्बनीज, ये ऑस्ट्रेलिया के क्या है? प्रधानमंत्री हैं। ये पॉइंट आपको याद रखना है। अगर आपसे भाषा की बात आई है तो भारत की जो भाषा है ये किस अनुसूची में है जो संविधान में है? तो संविधान, संविधान के आठवीं अनुसूची में जो टोटल 22 भाषाओं का क्या है? उल्लेख है। बात समझ में आ गया, कितनी भाषाओं का? 22 भाषाओं का उल्लेख है। लेकिन मूल संविधान में कितनी भाषा का उल्लेख था? 14 भाषाओं का उल्लेख था। बाद में 8 भाषाएं क्या की गई हैं? बढ़ाई गई हैं। आइए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है समुद्र, समुद्रयान मिशन का उद्देश्य क्या है? समुद्रयान मिशन का उद्देश्य क्या है? तो ये इंपॉर्टेंट है। समुद्रयान मिशन किसने शुरू किया, किस मंत्रालय ने शुरू किया, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो इस जो मंत्रालय है इसका नाम है पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय। एक क्वेश्चन आपको ये भी बताना है कि बताइए भैया कि पृथ्वी विज्ञान जो मंत्रालय है इसके मंत्री कौन है। ठीक है, आइए बात करते हैं इसका उद्देश्य क्या है। इसका उद्देश्य मात्र इतना सा है, समुद्रयान मिशन का उद्देश्य ये है कि समुद्र के में जो खनिज हैं, समुद्र में खनिजों का पता लगाना, खनिजों का पता लगाना, ये इसका क्या है? उद्देश्य है। अगर कोई वस्तु समुद्र में डूब जाए तो किस सिद्धांत से पता लगाया जाता है, उसे क्या कहा जाता है? सोनार कहते हैं। अगर कोई वस्तु डूब जाए तो उसे किस विधि से पता लगाया जाता है, किस यंत्र से, उसे क्या कहा जाता है? सोनार कहा जाता है। बात समझ में आया। जो समुद्रयान मिशन है उसमें जो वाहन लगेगा उसका नाम आपसे पूछा जा सकता है। वाहन का नाम है मत्स्य वाहन।
मत्स्य वाहन इसका नाम है, जो उसका वाहन ये है समुद्रयान मिशन में। बात समझ में आया? जो तीन व्यक्ति को समुद्र के अंदर ले जा सकती है और छः किलोमीटर नीचे समुद्र में जाएगी। बात क्लियर हो गया। अगर आपसे पूछ ले भारत का पहला समुद्री संग्रहालय कहाँ बनेगा? समुद्री संग्रहालय भारत का पहला कहाँ बनेगा? समुद्री संग्रहालय तो ये बनेगा भैया हमारे गुजरात लोथल में। लोथल गुजरात में बनेगा, जो हड़प्पा सभ्यता से संबंधित है लोथल। तो ये रहा आज का हमारा चौथा क्वेश्चन। आइए आज के पांचवें क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। जी हाँ, आज का हमारा पांचवा क्वेश्चन है, कौन सा राज्य ट्रांस ट्रांसजेंडर व्यक्ति को सरकारी नौकरी में क्या देगा? आरक्षण देगा। तो ऐसा करने वाला राज्य हमारा है भैया, पहला राज्य बन चुका है कौन? कर्नाटक। इसी तर्ज पे एक राज्य ने और भी सिस्टम शुरू किया है जिसका नाम है उत्तराखंड। उत्तराखंड ने क्या शुरू किया है भैया? उत्तराखंड ने कहा है कि महिलाओं को, स्पेशल महिलाओं को नौकरी में तीस परसेंट का क्या देगा? आरक्षण देगा। नौकरी में, सरकारी नौकरी में कितने परसेंट का आरक्षण भाई? तीस परसेंट का आरक्षण महिलाओं को देगा। कौन सा राज्य? उत्तराखंड। उत्तराखंड की बात आई है तो उत्तराखंड के बारे में आवा निपटाई दी। पुष्कर सिंह धामी यहाँ के क्या हैं? मुख्यमंत्री हैं। पुष्कर सिंह धामी मुख्यमंत्री हैं और गुरमीत सिंह, जनरल गुरमीत सिंह जो हैं यहाँ के क्या हैं? गवर्नर हैं, राज्यपाल हैं। उत्तराखंड की बात करें तो अभी हाल ही में राजस्व पुलिस प्रणाली को समाप्त करने वाला राज्य कौन सा बना है? पुलिस प्रणाली को क्या कर दिया? समाप्त करने वाला राज्य बन गया ये उत्तराखंड। उत्तराखंड जो है हर एक जिले में एक जो गांव है, एक गांव संस्कृत संस्कृत गांव बनाने की बात कहा है कौन? उत्तराखंड बोला है। ये इसकी राजभाषा है, राजकीय भाषा है किसकी? उत्तराखंड की। कौन सी भाषा? संस्कृत भाषा। बात समझ में आ गया। उत्तराखंड के ब्रांड एम्बेसडर कौन है बने भैया? तो उत्तराखंड के जो ब्रांड एम्बेसडर हैं ये ऋषभ पंत बन चुके हैं, ऋषभ पंत बने हैं और एक, एक लोग और बने हैं अक्षय कुमार। इन दोनों लोगों को क्या बनाया गया? उत्तराखंड का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया। ये पॉइंट आपको याद रखना है। आइए हम अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, Irfan Khan life in movies book के लेखक कौन है? तो अभी हाल ही में दो हज़ार उन्नीस में इरफान खान की मृत्यु हुई है। तो इरफान खान की जो एक इन पे एक मूवी फरमाई गई है, इसके लेखक हैं, याद रखिएगा, शुभ्रा, ये पॉइंट एक मिनट, शुभ्रा, शुभ्रा, ये शुभ्रा गुप्ता, इनका नाम है भैया शुभ्रा गुप्ता। बात समझ में आ गया। आइए कुछ और किताब की चर्चा कर लेते हैं, जैसे इग्नाइटेड, इग्नाइटेड माइंड, इसके लेखक कौन है बताते हैं, माइंड। और बात कर लेते हैं, India twenty twenty, India twenty twenty, India twenty twenty के लेखक कौन है? विंग्स ऑफ फायर के लेखक कौन है? विंग्स ऑफ फायर के लेखक कौन है? तो ये तीनों के लेखक हैं हमारे missile man doctor APJ Abdul Kalam हैं। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को मिसाइल मैन कहा जाता है, भारत का वैज्ञानिक राष्ट्रपति कहा जाता है। और बात भारत में मिसाइल का जनक भी इन्हीं को कहा जाता है। और बात कर लेते हैं एग्जाम वेरियर। एग्जाम वेरियर के लेखक कौन है भैया? वेरियर के लेखक, वॉरियर के लेखक ये है पीएम मोदी जी। बात समझ में आया? I am a not मसीहा, I am a not मसीहा के लेखक कौन है भैया? सोनू सूद हैं। ये सो एग्जाम में पूछे गए, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। आइए अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, बेस्ट प्रैक्टिस मॉडल के रूप में किस योजना को केंद्र सरकार ने चुना है? तो बेस्ट प्रैक्टिस मॉडल के रूप में जो ये योजना है, इस ये किस योजना को चुना है? नाम है year of enterprises, year of enterprises, enterprises को चुना गया। ये योजना है कहाँ की है, क्या है इस योजना में ऐसा कि इसको केंद्र सरकार ने मॉडल के रूप में चुन लिया? तो इस योजना का उद्देश्य ये है भैया कि ये जो योजना है, ये योजना का लक्ष्य क्या था, उद्देश्य ये था कि एक साल में, एक साल में एक लाख लोगों को क्या देना है, रोजगार देना है इस योजना का, और एक साल में एक लाख रोजगार पैदा करना है, रोजगार पैदा करना था इसका मेन उद्देश्य। लेकिन ये कारनामा ये जो है आठ माह में कर दिखाया। बात समझ में आया? तो कहाँ की योजना है भैया? केरल की योजना है। कहाँ की योजना है? केरल की, जहाँ पे हंड, जहाँ पे पूर्णतः साक्षर राज्य बन चुका है। कौन? केरल, जहाँ पे लिंगानुपात भी क्या है, सर्वाधिक है। केरल की बात कर लेते हैं तो केरल के सीएम है कौन भाई? पिनरई विजयन। ये केरल के क्या है, सीएम है। और यहाँ के राज्यपाल कौन है भैया, गवर्नर कौन है? आरिफ मोहम्मद खान यहाँ के क्या है, गवर्नर है। मसालों का बगीचा किसे कहा जाता है? केरल को कहा जाता है। केरल की राजधानी क्या है? तिरुवनंतपुरम है। तिरुवनंतपुरम की बात करते ही दो तीन सवालों का जवाब तुरंत जुबान पे आना चाहिए। भारत का पहला स्पेस टेक पार्क कहाँ बनेगा? यहीं बनेगा, तिरुवनंतपुरम में ही। ताड़ के पत्तों का पांडुलिपि संग्रहालय, ताड़ के पत्तों का पांडुलिपि संग्रहालय भी कहाँ बनेगा? यहीं बनेगा, तिरुवनंतपुरम में। ये पॉइंट आपको याद रखना है। तो ये रहा आज का हमारा करंट अफेयर। आइए हम कुछ और चर्चा करते हैं जो हम रिवीजन में करवाते हैं आपको। तो पहला क्वेश्चन रिवीजन का है, मुख्यमंत्री आवासीय भूमि अधिकार योजना किस राज्य सरकार ने शुरू किया है? मध्य प्रदेश की सरकार ने इसको क्या किया है, शुरू किया है। ग्रीनफील्ड अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा ये कहाँ पे है? गोवा में है, जिसका नया नाम रखा गया है मनोहर पर्रिकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। ये पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तंबाकू कौन सा जो राज्य है किस तंबाकू किसानों को ऋण देगा? तो ऐसा राज्य जो है भैया आंध्र प्रदेश है। अब कोई अगर तंबाकू उगाना चाहेगा तो उसको ऋण दिया जाएगा, लेकिन उस पर ब्याज बिल्कुल भी नहीं लगेगा। कितना ऋण बजट पेश किया है? अट्ठाईस दशमलव एक एक करोड़ रुपए की। कौन सा देश शून्य कार्बन स्रोतों से 87.6% क्या किया? बिजली का उत्पादन किया यूनाइटेड किंगडम। मेढक की 20 प्रजाति के खोजने वाला देश कौन सा बना अभी हाल ही में? मेडागास्कर बना है। बात समझ में आ गया। आज़ादी सैट जो उपग्रह है इसको कुल कितनी लड़कियों ने मिलकर बनाया है? 750 स्कूली लड़कियों ने इसको मिलकर बनाया है। किस स्टार्टअप के तहत बनाया, ये इंपॉर्टेंट है। तो उस स्टार्टअप का नाम है स्पेस किड्स इंडिया, ये स्टार्टअप का नाम है। इस स्टार्टअप के तहत इस स्पेस किड्स इंडिया 750 लड़कियों ने, इसकी लड़कियों ने स्पेस किड्स इंडिया जो है ये इसके स्टार्टअप के तहत आज़ादी सेट उपग्रह बनाया है। प्रवासी भारतीय दिवस किस शहर में मनाया गया? इंदौर में मनाया गया। ये पॉइंट आपको याद रखना है। 9 जनवरी को मनाया गया है। दुनिया की लंबी क्रूज, सबसे दुनिया की लंबी क्रूज का उद्घाटन कहाँ किया गया? यूपी के बनारस में किया गया है। तो ये पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो ये रहा आज का हमारा करंट अफेयर। वीडियो पसंद आए तो लाइक से सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू, धन्यवाद दोस्तों।